हलो गाइस वेलकम टू टेक्रिट्यूर एंद इस तन्मे दोस्तों अगर आप एक नया फोन लेना चाहते हो एंड आपका बजेट 6,000 के अंडर है और आप हजारो फोन के अंडर कन्फ्यूज होड़े कि कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होगा तो आप ये वीडियो देखते रहें क्योंके मैं आप इस वीडियो में आपको ऐसी 5 बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 6,000 रुपिस के में दिखाऊंगा जो आपके लिए एकदम बेस्ट हो इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर यानि 5 नंबर पे है YU Unique Plus 4G वाला वर्शन इस फोन में आपको 4.1 इंची IPS दिस्पले मिल जाएगा विड गोडिला ग्लास 3 प्रोटेक्शन के साथ इस फोन में आपको 1.2 GHz क्वाट कोर का पैसर भी दिखना को मिल जाएगा विड स्नाप डगन, 410 चीप सेट अन अडरेनो 306 GPU 2 GB of RAM और 8 GB of Internal Storage भी इस फोन में आपको मिल जाएगा इस फोन में आपको 8 Mpx का रियर कैमेरा विद LED फ्लस और 2 Mpx का फ्रंट कैमेरा भी देखने को मिल जाएगा यह फोन में आपको 2000 mAh का बैटरी देखने को मिल जाएगा यह फोन रन कता है Android लॉलिपॉप में जो की बहुत कम है अभी के लिए और इस फोन में आपको 4G सपोर्टेट भी मिल जाएगा यानि आप Geo Simis से इस में कॉल कर सकते है प्रिसपोन का प्राइज है 5,990 जिसका बाइ लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फोर्थ नंबर पोजिशन में मैं सिलेक्ट किया हूँ स्वाइप एलाइट 3 को इस फोन में आपको 5.5G का HD डिस्प्लेय मिल जाएगा 1.3 GHz Quad-Core processor मिल जाएगा विट स्प्रेट्रम चीपसेट के साथ इसमें आपको 2GB of RAM भी दिखाए देगा विट 16GB of ROM यानि internal memory के साथ इस फोन में आपको 8MP का rear camera मिलेगा जहां पे फ्लस लाइट आपको देखने को मिल जाएगा और फ्रन में आपको 5MP का front camera मिल जाएगा ये फोन में आपको 2500mAh का battery भी देखने को मिल जाएगा ये फोन रन करता है Android 6 में और इसमें आपको 4G support मिल जाएगा इस फोन का price तो 5999 है बट अभी ये offer में मिल रहा है और इस offer का price 4999 है थर्ड नमबर में मैं इसलिट क्या हूँ iHomey ME1 Plus का एक mobile को ये phone आप साथ से नहीं सुने होंगे क्योंकि ये phone market में नया है और इंडिया में एकदमी नया है इस phone में आपको 5MP का IPS display मिल जाएगा विद 2.5D glass के साथ इस phone में आपको 1.2GHz quad core browser मिल जाएगा विद Mediatek, Chipset and Mali 400 GPU के साथ ये phone 2GB of RAM and 16GB of ROM यानि Intel and Storage भी आपको देखने को मिल जाएगा इस phone में 8MP का rear camera यूज हुआ है विद LED Plus and 5MP का front camera भी मिल जाएगा इस phone का battery थोड़ा जादा है 3000 mAh का battery इसमें यूज हुआ है और ये phone's first charging भी support करता है ये phone तो run करता है Android 6 में बट आप इसको upgrade कर सकता है Android 7 में और ये phone भी VOLT supported है और इस phone का price was 5,199 है सेकंड नंबर पोजिशन में मैं चूज किया हूँ Vintex Aqua Supreme Plus को इस phone में आपको 5.0 IPS display मिल जाएगा 1.3 GHz quad core processor with Mediatek chipset and Mali T720 MP2 GPU के साथ 13 Megapixel का इसमें rear camera यूज हुआ है with LED Plus and 5 Megapixel का front camera भी आपको इसमें मिल जाएगा इस phone में भी आप 3000 mAh का battery देख पाएंगे और ये phone run करता है Android 6 में ये phone भी 4G VOLT supported है और इसका price है 5,499 जो की आपको description में लिंक मिल जाएगा number one position obviously जाता है Xiaomi Redmi 4M के साथ क्योंके इस phone का specification इतना अच्छा है के इसको अभी तक कोई भी बीट नहीं कर पाया इस phone में आपको 550 का IPS display मिल जाएगा 1.4 GHz Quad-Code का processor मिल जाएगा विज स्मार्ट अगेन 425 चीपसेट और अन्डेनो 308 GPU के साथ इस phone में आपको 2GB of RAM भी मिलेगा विज 16GB of ROM यानि internal memory के साथ इस phone में आपको 13MP का rear camera देखने को मिल जाएगा इस phone में आपको 3,120 mAh का battery मिल जाएगा जो के इस price range में सबसे ज्यादा है और यह phone रन करता है Android 6 में यह phone भी हुआल्टी सपोर्ट एट है यानि आप आराम से इसमें Geosim चला पाएंगे तो ही था मेरा कुछ best top 5 smartphone under 6000 अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो एक like कर दीजे इस वीडियो को अपने दोस्टों के साथ सेयर करना मन बुलिएगा अगर आप मेरे चनल में नहे हैं तो subscribe जरू से करिएगा